Hello friends, welcome back to my channel art factory PD. Friends, आज शिफॉन के दुपट्टे पर मैं खूबसूरत सी painting लेकर आई हूँ और बेहद सॉफ्ट, बेहद खूबसूरत और क्या कहूँ मैं इसकी तारीफ़ में, ये पूरा dupatta मैं आज आपको वीडियो में जो है ना आज पूरा tutorial देने वाली हूँ। शिफॉन पर वर्क करने का थोड़ा सा अलग मेथड होता है और किस तरह से हम इस दुपट्टे को रेडी करेंगे ये चीज़ आज आप इस वीडियो में देखेंगे, सीखेंगे, समझेंगे और मेरे साथ बने रहिएगा पूरी वीडियो में ताकि हर टिप्स एंड ट्रिक्स को आप अच्छे से फॉलो कर पाएँ और बहुत अच्छे से ये dupatta बना पाएँ। सो, जल्दी से वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं आज कैसे हमने ये वीडियो बनाई है और किस तरह से हमने ये dupatta रेडी किया है। फ्रेंड्स, इस दुपट्टे का ये पार्ट वन है, पार्ट टू अभी बाकी है। सो पार्ट टू में क्या होगा वो देखने के लिए आपको पार्ट वन को बहुत अच्छे से सीखना होगा और बहुत अच्छे से फॉलो करना होगा। सो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और साथ ही साथ कुछ कहना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा ताकि आपके साथ साथ आपके अपनों को भी बहुत फ़ायदा हो। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं वीडियो में आज क्या है। पूरी वीडियो देखिएगा।
सो फ्रेंड्स, चलिए पहले कलर बना लेते हैं, किस किस तरह से कलर्स हम बनाएंगे। सो मैंने येलो कलर लिया है, रेड कलर और ऑरेंज कलर लिया है। Yellow colour lime yellow colour है और मैं इसमें अच्छी खासी क्वांटिटी में पानी ऐड कर रही हूँ। पाँच से छः बार मैंने ब्रश को डिप किया है और जो कलर है उसमें इस पानी को ऐड किया है। सो इस इसी तरह से इतनी ही क्वांटिटी में आपको भी ऐड करना है अगर आप ऐसा ही dupatta बनाना चाहते हैं, इतना ही फाइन वर्क करना चाहते हैं। मैं इसमें कोई मीडियम ऐड नहीं कर रही हूँ, कुछ भी ऐड नहीं कर रही हूँ, सिर्फ पानी है और कलर है और मेरी क्रिएटिविटी है। सो फ्रेंड्स, आप देख लीजिए किस तरह से कंसिस्टेंसी को हम मेंटेन करते हैं और fabric पर इसको किस तरह से होल्ड करते हैं। ये देखने के लिए आपको वीडियो में मेरे साथ लास्ट तक बने रहना होगा, क्योंकि इसमें मैं आपको हर तरह से कर्व करना और हर तरह से जो ब्लॉटिंग होती है।
कलर की वो सब होल्ड करना मैं बताने वाली हूँ। सो इसके लिए एक जो सीक्रेट टिक टिप जो आज मैंने लगाई है वो भी मैं आपको बताऊंगी। सो आप देख रहे हैं वाइट कलर का बिल्कुल न्यू dupatta है। नीचे मैंने न्यूज़पेपर इसलिए रखा है मेरी फ्रेम के कि ताकि आपको विजिबल हो जाए मैं क्या वर्क कर रही हूँ। और ये देखिए मैंने येलो कलर और ऑरेंज कलर की शेडिंग की है और ये वही कलर्स हैं, बिल्कुल वाटरी कलर जो है ना मैंने इसको कंसिस्टेंसी तक ऐड कर लिया है और इसके बाद रेड कलर। सो आप देख रहे हैं कि जब मैं ब्रश का स्ट्रोक दे रही हूँ तो कलर फैल रहा है, आप देख रहे हैं बहुत अच्छे से, लेकिन उसको होल्ड किस तरह से करना है वो अब आप ये चीज़ देखिए। मैं ब्रश को किस तरह से मूव कर रही हूँ, मैं कलर को और पानी को ड्रैग कर रही हूँ। जिस तरह से धक्का लगाकर हम किसी चीज़ को ड्रैग करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से मुझे इसको ड्रैग करना है। अगर आप ऊपर से नीचे की तरफ कलर कर रहे हैं तो आपको धक्का भी ऊपर से नीचे की तरफ ही लगाना है, लेकिन अगर आप नीचे से ऊपर की तरफ कर रहे हैं तो आप कलर को उसी डायरेक्शन में लेकर जाएंगे। सो, मैं जो येलो कलर स्टार्टिंग करती हूँ वो ऊपर से नीचे करती हूँ, लेकिन जब मैं रेड कलर करती हूँ तो नीचे से ऊपर करती हूँ। अगर मुझे लाइट शेड जो चाहिए होगी तो मैं येलो कलर को नीचे की तरफ पुश करूँगी। सो, आप जो लिक्विडी कलर है उनका यही बेनिफिट रहता है कि जब तक वो गीले हैं आप उनको पुश करके डायरेक्शन दे सकते हैं। सो, ये देखिए इस तरह से जो है ना शेडिंग का वर्क मैं कर रही हूँ और मुझे पता है कि आपको भी ये जो ट्रिक है ना बहुत यूज़फुल लगने वाली है, आप लोगों की भी बहुत हेल्प होने वाली है इससे, क्योंकि ये जो इस तरह से जब हम वर्क करते हैं ना फ्रेंड्स, तो जैसे ही आपका dupatta बिना कलर के सॉफ्ट है ना, ये कलर होने के बाद भी एज it is he soft रहता है। सो, मैंने इसको कुछ और भी करना है, क्या करना है वो मैं आपको ना वीडियो के लास्ट में बताऊंगी कि मैं इस दुपट्टे का और क्या बनाऊंगी, जिसके वजह से मैंने इसको पार्ट टू में भी डिवाइड किया है। अगर मैं दोनों चीज़ें एक में दिखा देती तो वीडियो बहुत लंबी हो जाती और आप लोग उससे बिल्कुल बोर हो जाते। सो आप देख रहे हैं ना मैं ड्रैग किस तरह से कर रही हूँ कलर को, बिल्कुल इसी तरह से प्यार से बहुत स्लोली आपको भी वर्क करना है। सो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होगी क्योंकि शिफॉन बहुत डेलिकेट fabric होता है। और अब ये जो, जो मैं आपको येलो कलर लगाकर दिखा रही हूँ ना, ये है हमारा ओवरलैपिंग पॉइंट, यानी कि यहाँ पर हमारी जो पेटल्स है एक दूसरे को ओवरलैप कर रही हैं।
यही चीज़ मैं हाईलाइट यहाँ पर करने की कोशिश कर रही हूँ और बहुत अच्छे से मैं मेरी कोशिश में सफल भी हुई हूँ, क्योंकि Fabric Painting का मुझे क्रेज़ है, मुझे बहुत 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 ज़्यादा शौक़ है, तभी मैं इसको जो है ना अपने मन मुताबिक कर पाती हूँ। सो इस तरह से देखिए ये एक डिज़ाइन भी मैंने इसमें लिया है। सो कैमरा थोड़ा सा स्लिप हो गया। सो आप देख रहे हैं इस तरह से पैटल्स मैं बिना कुछ ड्रॉ किए ही बना रही हूँ और ये जो मेरा वर्क है ये इसी वजह से जो है ना फ़ाइन आता है, डिफरेंट आता है, क्योंकि मैं कभी भी किसी की कॉपी नहीं करती हूँ। सो, अब आप ये देखिए, ये जस्ट ऐसे ही मैंने कुछ भी मेरे मन से डिज़ाइन बनाया है, लेकिन इसको क्रिएटिव करना वो आपके हाथ में होना चाहिए। जब आपके हाथ में ब्रशेज़ हैं, कलर्स हैं, तो आप अपनी क्रिएशन को एक रूप बहुत अच्छे से दे सकते हैं। बिल्कुल भी ये मत सोचिएगा कि आपका कहीं से कुछ गड़बड़ हो जाएगा, कुछ ख़राब हो जाएगा। फ्रेंड्स, कभी भी painting में कुछ भी ख़राब नहीं होता, वो एक नया रूप ले लेता है। सो, इस तरह से ड्रैग एंड ड्रॉप आपको कलर्स का करना होगा, आपको जो है ना कलर्स को होल्ड इसी तरह से करना होगा। सो, आप देख रहे हैं मैं ब्रश में कलर ले रही हूँ और उसको ड्रैग कर रही हूँ। वो बिल्कुल भी ना बाहर की तरफ नहीं स्प्रेड हो रहा है, जो हो रहा है वो अंदर की तरफ ही स्प्रेड हो रहा है और यही चीज़ मैं आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ। इस तरह से ये शेप्स देने के बाद मैं जो है ना ये दोनों कॉर्नर्स पर मैंने ये जो है ना बिल्कुल सिंपल मोटिव रखा है ताकि आप लोगों को सीखने में बहुत इजी रह जाए। कॉम्प्लिकेटेड जो चीज़ें हैं वो हम आगे करने वाले हैं और भी वीडियोस में। सो ये बिल्कुल बिल्कुल जो है ना सिंपल मैंने डिज़ाइन लिया है, लेकिन सिंपल डिज़ाइन को भी किस तरह से ब्यूटीफुल बनाएंगे ये चीज़ तो आप वीडियो के लास्ट में देखेंगे। सो देखिए इस तरह से कुछ भी shapes, patterns, leaves, flower, petal, curve कुछ भी आप लीजिए, लेकिन उसको मर्ज बहुत अच्छे से कीजिए। किसी को भी ये नहीं लगना चाहिए कि आप जो है ना बिना ड्रॉ किए वर्क कर रहे हैं। प्रोफेशनल वर्क बिल्कुल ऐसे ही होता है फ्रेंड्स कि आपका जो वर्क है वो बिल्कुल ऐसा लगना चाहिए कि हाँ इस चीज़ को सोच समझ कर बनाया गया है। और मेरा यकीन मानिए, मैंने जब ये dupatta शुरू किया तो मैंने कुछ भी नहीं सोचा था कि मैं किस तरह से बनाने वाली हूँ, किस तरह से वर्क करने वाली हूँ। अब लीव्स हैं, लीफ में ग्रीन और लाइट ग्रीन कलर का मैंने यूज़ किया है। मैंने सभी कलर्स इस तरह के यूज़ किए हैं इस दुपट्टे में कि जो कलर्स हैं ना वो पॉपअप हों। वैसे तो वाइट कलर पे हर कर, हर कलर खिलता है, लेकिन जब जो मैं इस पे करना चाह रही थी ना वो चीज़ जो है ना वो इन्हीं कुछ कलर से हाईलाइट होती है। तो देखिए पहले मैंने बिल्कुल ऐसे सोचा था कि मैं जस्ट ये सिंपल आउटलाइंस दूंगी और जस्ट सिंपली वे में इसको वर्कआउट हम करेंगे। तो देखिए ये इस तरह से हमारा जो है ना वर्किंग प्रोसेस चल रहा है। सो ये पहले मैंने इसमें सिंपली आउटलाइंस दी थी और बाद में मैंने क्या किया है वो तो मैं आपको अभी दिखाने वाली हूँ। सो देखिए आउटलाइंस के साथ भी बहुत खूबसूरत लग रहा है। आप चाहे तो बिल्कुल ऐसे भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हमारे कलर्स हैं, हमारी मर्ज़ी है, हमारी क्रिएटिविटी है, हमारा dupatta है, हम कैसे भी करें। सो आउटलाइंस देने के बाद जो हम इसको अब करेंगे वो थोड़ा सा अलग वर्क है। सो ये ले रही हूँ मैं ग्लिटरी थ्री डी आउटलाइनर। सो आप लोगों ने अगर मेरी पिछली पैच वर्क की वीडियो देखी होगी तो वो वीडियो जो मैंने वो पैच वर्क किया था उसमें मैंने रंगोली कलर जो मल्टी कलर का ग्लिटर आउटलाइनर आता है वो यूज़ किया था। यहाँ मैं सिल्वर कलर का आउटलाइनर यूज़ कर रही हूँ। और फ्रेंड्स सिल्वर कलर का आउटलाइनर मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ क्योंकि हमारा जो बेस कलर है ना वो वाइट है और ये जो आउटलाइनर है ये जब ड्राई हो जाता है तो ये बिल्कुल शाइनी इफ़ेक्ट देता है। अभी आपको ये वाइट वाइट शो हो रहा है। सो फ्रेंड्स जब हम इसको ये शाइन दे रहे हैं, ये ग्लिटरी आउटलाइन दे रहे हैं, तो इसका रीज़न है कुछ और, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। सो मेरे साथ बने रहिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। शेयर करेंगे तभी हमारा जो art Factory Pd का फैमिली है ना ये बहुत बड़ा होगा। सो इस तरह से आउटलाइंस दे दी हैं और देखिए ये मैंने जो इसको थोड़ा डेकोरेट किया है, बट हाँ हमारा असली प्रोसीजर नेक्स्ट वीडियो में होगा। सो तब तक के लिए मेरे साथ बने रहिएगा। और देखिए ये dupatta कितना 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 ब्यूटीफुल है। आप लोगों को कैसा लगा, पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ बहुत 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 सारा शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, उसी से आपको हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। पूरा dupatta सीखना है ना तो जल्दी से नोटिफिकेशन बेल को ऑल ऑन करके ऑल की नोटिफिकेशन सेट कर लीजिए। Fabric painting की और भी वीडियोस देखना चाहते हैं ना तो राइट साइड में क्लिक कीजिए और पैच वर्क सीखना चाहते हैं तो लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए।